बिहार के दो नए युवा चेहरे आज एक मंच पे रहेंगे। आपको बता दूं कि चिराग पासवान जो कि रामविलास पासवान के बेटे हैं और लोजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, वो आज नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव से मुलाकात करेंगे राबड़ी आवास पे। थोड़ी देर में वो राबड़ी आवास पहुंचेंगे और यहाँ पे दो नए युवा चेहरा एक मंच पे रहेंगे। आपको बता दूं कि रामविलास पासवान का निधन को एक साल हो चुके हैं और लोजपा के ने उनकी पुण्यतिथि मना रही है, उसको लेके आज चिराग पासवान नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव से मुलाकात करेंगे। और ये तस्वीरें हैं राबड़ी आवास की, जहां आप देख सकते हैं कि जो हलचल है वो तेज हो चुका है। और अभी थोड़ी देर में आपको बता दूं कि थोड़ी देर में चिराग पासवान चिराग पासवान आएंगे और इनविटेशन देंगे, क्योंकि आपको बता दूं कि 12 तारीख को वो पुण्यतिथि मना रहे हैं अपने पिता स्वर्गीय रामविलास पासवान की, उसको लेके सभी जगह वो जा रहे हैं और अभी राजभवन गए हैं। राजभवन से सीधे तेजस्वी यादव से मिलने आएंगे। आपको बता दूं कि तेजस्वी यादव से मुलाकात करेंगे और इनविटेशन देंगे। तो आप मेरे साथ लोजपा के मीडिया प्रभारी हैं, प्रवक्ता भी हैं, कल्लू उर्फ कृष्णा सिंह, उनसे बात करें। चिराग आ रहे हैं, क्यों?
हमारे नेता अभिभावक भारत सरकार के केंद्रीय मंत्री कई बार रह चुके, भारत के दूसरे अंबेडकर स्वर्गीय रामविलास पासवान साहब की कुछ दिन पहले देहांत हो गई थी। उनकी बरसी 12 तारीख को मनाना सुनिश्चित हुआ है और इसको लेकर के आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान जी तमाम जगह पे स्वयं इनविटेशन यानी कि आमंत्रण कार्ड लेकर जा रहे हैं। अभी थोड़ी देर पहले उन्होंने राज्यपाल महोदय के पास भी गया है और अभी नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव जी के पास वो आ रहे हैं। शाम में दोनों डिप्टी सीएम जो बिहार के हैं वो जाएंगे, जीतन राम मांझी जी के यहाँ जाएंगे, मुकेश सहनी जी के यहाँ जाएंगे। तमाम वो लीडर के यहाँ वो स्वयं प्रयास कर रहे हैं कि हम उनके घर तक पहुँचें, उनके आवास तक पहुँचकर उनको मैं अपने स्वयं हाथों से आमंत्रण दूँ। इसको लेकर के लगातार राष्ट्रीय अध्यक्ष जी पटना में कल से हैं और जहाँ तक संभव होता है प्रत्येक व्यक्ति को वो सोच रहे हैं कि जो लीडर हैं उनको वो दें।
मुख्यमंत्री का आपने नाम नहीं लिया, मुख्यमंत्री के पास क्या नहीं जाएंगे?
देखिए, माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी से लगातार हम लोग प्रयास में हैं। बहरहाल उनके द्वारा समय नहीं दिया जा रहा है, लेकिन उम्मीद है कि समय मिल जाना चाहिए, क्योंकि इसे राजनीति से जोड़ के नहीं देखना है। और जो हमारा नेता स्वर्गीय रामविलास पासवान जी, उनमें आस्था देश ही नहीं, बिहार ही नहीं, बल्कि पूरे दुनिया के लोग उनमें आस्था रखते हैं।
बिहार में दो जगह उपचुनाव हो, क्या उसकी भी चर्चा होगी आज साथ में बैठेंगे तो?
देखिए, ये सिर्फ और सिर्फ ये पारिवारिक कार्यक्रम है, उस कार्यक्रम के दृष्टिकोण से अभी उनकी मुलाकात हो रही है। इसमें राजनीतिक जोड़ के देखना ये उचित नहीं है। राजनीति का एक अपना जगह होता है, पारिवारिक एक अपना जगह होता है। ये सिर्फ और सिर्फ पारिवारिक जो कार्यक्रम है उसको लेकर के नेता प्रतिपक्ष माननीय तेजस्वी यादव जी से मुलाकात होगी।
तो ये थे कृष्ण कुमार उर्फ कल्लू, जिन्होंने कहा है कि ये पारिवारिक मुलाकात है और जिस तरीके से पुण्यतिथि मनाया जा रहा है आदरणीय रामविलास पासवान जी का, उसको लेके आज नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव से मिलेंगे। आपको बता दूं कि थोड़ी देर में चिराग पासवान पहुंचेंगे और नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव को पुण्यतिथि को लेके इन्विटेशन देंगे और उससे भी जुड़ी तमाम जो अपडेट्स है वो हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही। नमस्कार।
Live Bihar यूट्यूब पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।